इस वीडियो में ये बताने जा रहा हूँ कि हम regression का जो को कोरिलेशन होता है वो कैसे निकालते हैं। तो सबसे पहले मैं मॉड पे जाऊँगा। मॉड पे जाने के बाद मैं स्टैट पे जाऊँगा, थ्री से आता है वो। उसके बाद मैं जाऊँगा टू पे। अब यहाँ पे एक्स और वाई दोनों की जो वैल्यूज़ होंगी वो हमने लिख देनी। जैसे मैं फाइव लिख रहा हूँ, फिर कुछ भी मैं लिख दूँ, फिफ्टी सिक्स लिख दी, फिर फोर्टी फाइव, इस तरह करके मैं कुछ भी लिखता जा रहा हूँ, सिर्फ एक्सपेरिमेंट बताने के लिए करते कैसे। तो मैंने चार चार वैल्यू दोनों की लिख दी। अब मैं बताऊँगा regression की वैल्यू कैसे आती है। फिर अब शिफ्ट दबाएंगे, फिर वन दबाएंगे। अब यहाँ पे फाइव पे रिग्रेस आ रहे हैं। अब ये जो बी है, ये जो आर है हमारा कोरिलेशन है, और बी जो होता है वो टू पे आता है, वो बीटा नॉट होता है। तो हम थ्री दबाएंगे कोरिलेशन के लिए, तो हमें कोरिलेशन आ जाएगा, जिसे हम पी कहते हैं।